So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. Indian Airforce Agniveer Agnipath का जो रिक्रूटमेंट है उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, डिटेल नोटिफिकेशन है, वो रिलीज हो चुका है। 24 जून को I think आना था इंडियन एयरफोर्स का, लेकिन 20 जून को ही रिलीज कर दिया गया है। So Indian Air Force has release the detail notification for the Agniveer recruitment under Agnipath scheme. Any youth whose age is between 17 and half to 23 years and uh, come from any state or city in India can apply in this Air Force Agniveer Recruitment 2022. So जितने भी कैंडिडेट हैं जिनकी एज साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में है, भारत के किसी भी शहर और किसी भी राज्य से आते हैं, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन पे चेक करो, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ज्वाइन कर लो जाके, वहाँ पे मैं शेयर कर दूँगा, डाउनलोड कर लेना उसको, डिटेल में सारी चीज़ें आप पढ़ लेना, समझ लेना। बाकी इस वीडियो में शॉर्ट में जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको ऑलमोस्ट इनरोलमेंट लिस्ट तक सारी चीज़ें बता दूंगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में नोटिफिकेशन लेके आऊँगा और नोटिफिकेशन को थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे और समझेंगे क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। सो, इसका जो नाम रखा गया है वो है अग्निवीर Agniveer Vayu Intake एक दो हज़ार बाईस, है ना। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे इसका जो इनटेक का नाम है वो क्या है, Agniveer Vayu Intake एक दो हज़ार बाईस। चलिए अब समझते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स। सारी डेट्स यहाँ पे आपके सामने क्लियर कर दी गई हैं। पहली जो इंपॉर्टेंट डेट है वो आपकी कि आपका फॉर्म कब से स्टार्ट हो जाएगा, तो जो अप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो गया आपकी चौबीस छः दो हज़ार बाईस, चौबीस जून से आपके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट क्या रखी गई है, तो यहाँ पे लास्ट डेट जो रखी गई है वो रखी गई है आपकी पाँच सात दो हज़ार बाईस, पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस ये आपकी लास्ट डेट रहेगी। चौबीस से पाँच के बीच में आपको फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। आगे देखिए एग्ज़ाम डेट, एग्ज़ाम डेट जो दे दी गई अभी कि अभी आपके सामने है चौबीस सात दो हज़ार बाईस। ये चौबीस को ही एग्ज़ाम होगा, ये कंफर्म नहीं, I think notification में पढ़ा था। चौबीस के बाद पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस ऐसे है ना, चौबीस के आसपास एग्ज़ाम जो है आपका करा लिया जाएगा। तो ये मान के चलो कि चौबीस से पहले नहीं होगा, लेकिन जुलाई के लास्ट में आपका जो एग्ज़ाम है हंड्रेड परसेंट कराया जा सकता है, ठीक है। बाकी डेट हो सकता है बढ़ा भी दी जाए, बाकी मुझे नहीं लगता कि अब बढ़ाई जाएगी। चौबीस है तो ये मान के चलो पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस के आसपास आपका एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करा लिया जाएगा। सो अब यहाँ पे बात आती है एडमिट कार्ड की, तो सबसे पहले एग्ज़ाम डेट आपको मिल गई है, तो एडमिट कार्ड आप मान के चलो कि आपको ऑलमोस्ट आठ से दस दिन पहले आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा। अब यहाँ पे पीएसएल और इनरोलमेंट लिस्ट की डेट भी जारी कर दी गई है। सो आपकी जो पीएसएल है प्रोविजनल सेलेक्ट लिस्ट, उसकी जो डेट है यहाँ पे वो दे दी गई है एक बारह दो हज़ार बाईस, मतलब एक दिसंबर दो हज़ार बाईस को आपकी जो पीएसएल है वो जारी कर दी जाएगी। और ठीक दस दिन बाद आपकी जो इनरोलमेंट लिस्ट है, है ना, जो इनरोलमेंट लिस्ट है वो आपकी ग्यारह दिसंबर को जारी कर दी जाएगी। तो ये सारी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जिनके बारे में आपने जाना। आप समझते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या लगेगी।
सो समझिए यहाँ पे जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो फ़ीस रखी गई वो ढाई सौ रुपये है और S C S T category के लिए भी जो फ़ीस रखी गई यहाँ पे ढाई सौ रुपये रखी गई है। अब debit card, credit card, net banking और I think UPI का ऑप्शन नहीं दिया है, लेकिन यूपीआई से भी हो सकता है। तो आप समझ गए डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग से आप इसका जो एग्ज़ाम फ़ी है वो पे कर सकते हो। कुछ और चीज़ें समझते हैं। एज क्या रखी गई है, ऊपर मैंने आपको बता ही दिया ऑलमोस्ट कि साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल मिनिमम आपकी एज जो है वो साढ़े सत्रह साल होनी चाहिए, मैक्सिमम तेईस साल अगर आप है तो आप इसके लिए बिल्कुल एलिजिबल हो। ये इस साल है साढ़े सत्रह से तेईस साल, नेक्स्ट ईयर इसकी जो एज रहेगी वो साढ़े सत्रह से I think इक्कीस कर दी जाएगी, है ना। इस साल रिलैक्सेशन आपको दिया गया दो साल का। एज देख लीजिए आपकी एज डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में आनी चाहिए। तो जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपकी उनतीस बारह उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर उनतीस छः दो हज़ार पाँच के बीच में आनी चाहिए, ठीक है। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ ये है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। आगे देखिए पोस्ट नेम यहाँ पे दी हुई है, Indian Airforce Agniveer Vayu intake एक दो हज़ार बाईस। अब इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, है ना, तो क्वालिफिकेशन यहाँ पे दी गई है। साइंस सब्जेक्ट वालों के लिए जो एलिजिबिलिटी डिटेल है उसके लिए देख लीजिए क्या क्या चाहिए। टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए, ठीक है। किससे पास होना चाहिए? मैथ, फिजिक्स एंड इंग्लिश, तीनों सब्जेक्ट्स आपके होने चाहिए। टेन प्लस टू में मैथ होना चाहिए, साइंस होना चाहिए और इंग्लिश होना चाहिए with minimum fifty percent marks and fifty percent marks in English. देखिए आपका जो मैथ है, फिजिक्स है और इंग्लिश है, इन तीनों का मिला के जो आपका मार्क्स होना चाहिए वो फिफ्टी परसेंट होना ही चाहिए। साथ में जो इंग्लिश है इसमें आपका कंपलसरी है पचास परसेंट मार्क्स होना। मान लेते हैं कि आपके मैथ में साठ परसेंट है, फिजिक्स में साठ परसेंट है और इंग्लिश में आपके पैंतालीस हैं, तो एग्रीगेट करोगे तो आपका टोटल पचास परसेंट के ऊपर बनेगा। लेकिन यहाँ पे इंग्लिश में आपका पैंतालीस है तो इंग्लिश में आपका पैंतालीस नहीं होना चाहिए, मिनिमम इंग्लिश में फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए और मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश टोटल मिला के भी आपका पचास परसेंट होना चाहिए। क्लियर। बाकी दूसरा ऑप्शन भी है, अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया तो उसके थ्रू अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने दो साल का वोकेशन कोर्स किया तो उसके तो उसके थ्रू भी आप अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर आप साइंस साइड से नहीं हो तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। टेन प्लस टू आपने पास किया हो, ठीक है, अगर आप साइंस साइड से नहीं हो तो, तो टेन प्लस टू आपने पास किया हो किसी भी स्ट्रीम से, तो यहाँ पे आपको मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए एग्रीगेट, और इंग्लिश में आपके पचास परसेंट मार्क्स होना कंपलसरी है। दो ईयर का वोकेशन कोर्स किया तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। क्लियर। अब यहाँ पे थोड़ा मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में दिया गया है, जो मेन मेन चीज़ें हैं, दो चीज़ें यहाँ पे। हाइट जो है वो आपकी मिनिमम एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और जो चेस्ट एक्सपेंशन है वो पाँच सेंटीमीटर यहाँ पे मांगा गया आपसे।
क्लियर? तो सो इतनी ये सारी चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी। बाकी जो आपकी सैलरी है, जो आपको पैकेज है, वो आपको पता ही होगा। शुरुआत से आप सुन रहे हो कि तीस हज़ार रुपये फर्स्ट ईयर पे आपको मिलेगा, सेकेंड ईयर पे तैंतीस हज़ार और थर्ड ईयर पे छत्तीस हज़ार और फोर्थ ईयर पे आपको चालीस हज़ार रुपये मिलेगा, जिसमें से इन एंड मतलब आपके अकाउंट, बैंक अकाउंट में इतना इतना आपको पे किया जाएगा और ये आपका कॉर्पस फंड के लिए कट कर लिया जाएगा। अब जितना यहाँ से कट होगा उतना सरकार ऐड करेगी। जैसे नौ हज़ार कट हुआ तो नौ हज़ार आपको सरकार भी ऐड करेगी और इस तरीके से टोटल जो है वो आपका पाँच दशमलव जीरो दो लाख चार साल में कट होगा और पाँच दशमलव जीरो दो लाख ये सरकार ऐड करेगी, टोटल दस लाख होता है। इंटरेस्ट के साथ ग्यारह दशमलव सात एक लाख रुपए होता है, जो कि आपको चार साल बाद आपको पैकेज के रूप में, सेवा निधि पैकेज के रूप में प्रोवाइड किया जाएगा। सो, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। यहाँ पे नीचे चलते हैं और यहाँ पे देखते हैं नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिया, download full notification. So click करते हैं, एक बार देख लेते हैं नोटिफिकेशन और इसके बाद हम आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा नोटिफिकेशन को पढ़ के और समझा के आपको बताएंगे। सो ये रहा आपका नोटिफिकेशन, भारतीय वायुसेना Indian Air Force invites online application from unmarried male Indian और Nepalese candidate for selection test for Agniveer Vayu intake एक दो हज़ार बाईस। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट्स यहाँ पे देखो क्लियर दी गई हैं यहाँ पे चौबीस से पाँच और ऑनलाइन एग्ज़ाम डेट भी यहाँ पे दी है चौबीस जुलाई दो हज़ार बाईस ऑनवर्ड्स। तो यहाँ पे आप इस नोटिफिकेशन को देखिए, जो जो चीज़ें मैंने बताई है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी। बाकी और जो डिटेल में आप जानना चाहते हो सारी चीज़ें आपको इस नोटिफिकेशन पे मिल जाएगी। सो इस नोटिफिकेशन का जो ये जो नोटिफिकेशन मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर पाओगे। और I think नया पोर्टल भी बनाया गया है, ये देखिए यहाँ पे नया पोर्टल है आपका Agnipath Vayu dot C DAC dot in. और बिल्कुल सेम आपका एग्ज़ाम जैसे पहले होता था वैसे ही होगा, आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा फेज़ वन में। सारी चीज़ें पहले के तरीके हैं, बस ये मान के चलो कि आपकी जो जॉब परमानेंट होती थी वो अब चार साल की हो गई इस स्कीम के थ्रू। बाकी और कोई फ़ायदा तो मुझे इस स्कीम में दिखा नहीं है, फ़ायदा हमारा नहीं है, फ़ायदा उनका, उन्होंने पेंशन का खर्चा बचा लिया। अब ये मैंने आपको खान सर की एक वीडियो डाली थी, ऑलमोस्ट ये मान के चलो कि जितना इनका बजट है उसमें सिक्सटी परसेंट जो खर्च है वो पेंशन में ही चला जाता है, तो इन्होंने पूरा का पूरा पेंशन बचा लिया। सो पेंशन का खर्च बचा लिया और बाकी सारी तो चीज़ें सेम ही हैं। सो ये Notification Telegram पे सेंड कर दूंगा, डाउनलोड कर लेना। Take care, bye guys.